हे गाइस, आप सभी का फिर से सरकारी जॉब्स पोर्टल यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं एक और नई जॉब वैकेंसी के साथ में फिर से एक नई वीडियो में आ चुका हूं और आज हम Hero motocorp में आई हुई एक जॉब की वैकेंसी के बारे में डिटेल से बात करेंगे। और काफ़ी ये फेमस कंपनी है, इसी में ये रिक्वायरमेंट आई हुई है और इसमें दो पोस्ट हैं, ठीक है। एक है F T full time equivalent की और दूसरी गवर्नमेंट अप्रेंटिस की। और इसके लिए उन्होंने बताया हुआ है कि जिन कैंडिडेट लोग का ITI कंप्लीट हो चुका है, ट्रेड की लिस्ट हम बाद में देख लेंगे, तो वे लोग यहाँ पर Apply कर सकते हैं। और because ये Campus Placement के माध्यम से सिलेक्शन हो रहा है तो Campus Placement की डेट एंड वेन्यू का एड्रेस क्या होगा वगैरह वगैरह सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। हम एलिजिबिलिटी वाले सेक्शन में देखेंगे कि आप लोग का ITI में किस ट्रेड से कंप्लीट होना चाहिए और कौन से कौन से पासिंग आउट ईयर वाले यहाँ पर Apply कर सकते हैं, एज लिमिट क्या रखी गई है वगैरह वगैरह सारी जानकारी। और साथ ही साथ यहाँ पर हम दोनों पोस्ट की सैलरी अभी आप लोग से डिस्कस करेंगे। सारी जानकारी आप लोग को इस वीडियो के माध्यम से मैं देने की कोशिश करूँगा। एक और बात, अगर आप ऐसी जॉब की इन्फॉर्मेशन पाते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी आप दबा सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Hero motocorp में ये भर्ती आई हुई है, अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कंपनी के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, फेमस कंपनी है ये। अब हम देखते हैं आगे। तो जो जॉब का रोल रहेगा आप लोग का, वो मैं आप लोग को बता दूँ शुरुआत में कि यहाँ पर आप लोग को दो पोस्ट देखने को मिल जाएंगी। दोनों ही पोस्ट के लिए आप लोग कोई भी एक पोस्ट के लिए सिलेक्ट मतलब सिलेक्ट हो सकते हैं या फिर अपने आप को प्रेफरेंस में भी डाल सकते हैं। पहली पोस्ट है आप लोग की एफ टी ई की, जिसे फुल टाइम इक्विवेलेंट भी बोलते हैं, और दूसरी पोस्ट है गवर्नमेंट अप्रेंटिस की। तो दोनों में से कोई भी पोस्ट के लिए आप लोग एलिजिबल होंगे Apply करने के लिए, ठीक है। और उसी के वाइज आप लोग की यहाँ पर सैलरी को भी आ, आ, मतलब देखने को मिल जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, जॉब लोकेशन के बारे में हम देखें तो जब आप लोग सिलेक्ट कर लिए जाएंगे, वैसे तो ऑल ओवर इंडिया में कंपनी के कई सारे वर्कशॉप प्लांट्स स्थापित हैं, लेकिन इनका एक जो प्लांट है हेलोल का प्लांट है, काफ़ी फेमस प्लांट है ये इंडिया का, यहाँ पर ही आप लोग को रखा जाएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, सैलरी की हम बात करें तो जो एफ टी की अगर आप पोस्ट के लिए आप लोग Apply कर रहे हैं या फिर उसके लिए सिलेक्ट हो रहे हैं तो आप लोग को लगभग पंद्रह हज़ार आठ सौ के आसपास में सी टी सी पर मंथ दिया जाएगा। और जो गवर्नमेंट अप्रेंटिस ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए अगर आप लोग सिलेक्ट हो रहे हैं तो आप लोग को अप्रेंटिस के हिसाब से वहाँ पर जो सैलरी प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन उससे वो ज़्यादा ही होती है, लगभग एक दो हज़ार या फिर डेढ़ दो हज़ार ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये हो गई सैलरी की बात। और साथ ही साथ कई सारे आप लोग को यहाँ पर बेनिफिट अलाउंस वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि कैंटीन हो गया। कैंटीन में आप लोग को एक टाइम का फूड और स्नैक्स वगैरह भी दे दिया जाएगा, और आप लोग का जो यूनिफॉर्म होता है, सेफ्टी शूज़ वगैरह, वो सब आप लोग को कंपनी प्रोवाइड कर देगी। कई सारे और बेनिफिट्स भी हैं जो कि आपको ज्वाइनिंग लेटर के वक्त या फिर बाद में और अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
अब हम देखते हैं क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में आप लोग का क्या क्या होना चाहिए, ट्रेड वगैरह वो हम देख लेते हैं। तो आप लोग का ITI कंप्लीट किन ट्रेड में होना चाहिए उसकी ये लिस्ट पूरी यहाँ पर मेंशन की गई है, फिटर से लेकर के यहाँ वेल्डर तक के। अगर आप लोग की ट्रेड का नाम इस लिस्ट में आ रहा है तो आप लोग एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। मैं आप लोग को पढ़ के भी बता बता देता हूँ, हो सकता है पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी, छोटे छोटे अक्षर है। Fitter, turner, machinist, motor mechanic, vehicle, diesel mechanic, tractor mechanic, painter, welder, ये सारे ट्रेड वाले यहाँ पर एलिजिबल होंगे। और अभी कुछ कमेंट्स भी मेरे पास आ रहे थे कि भाई Hero Motocorp में अगर कोई वैकेंसी आ रही होगी तो उसके लिए भी एक बार वीडियो बना दीजिए। तो ये आप लोग के लिए आ गई है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप लोग की कोई और क्वेरीज है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं फुलफिल करने की कोशिश करूँगा। अब हम देखते हैं एज लिमिट क्या है। तो मिनिमम है अठारह साल और मैक्सिमम है छब्बीस साल, तो का, जो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और यहाँ पर एक्सपीरियंस, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, फ्रेशर्स लोग यहाँ पर एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। अब हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी पासिंग आउट ईयर वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। 2016, 17, 18, 19, यानी कि 2016 से लेकर के 2022 तक के जितने भी लोग पास आउट हुए हैं, ठीक है, वे सभी लोग यहाँ पर एलिजिबल होंगे। तो काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। कुछ कुछ कैंपस में केवल और केवल जो लास्ट दो तीन सालों में ही जो पास आउट हुआ है उनको ही रखा जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। कैंपस जो है 9 जनवरी को आ रहा है, 9 जनवरी 2023 को ये लग रहा है। सुबह साढ़े नौ बजे के पहले में आप लोग को वहाँ पर पहुँच जाना होगा। और कहाँ पहुँचना है तो उसका ये एड्रेस लिखा हुआ है, वेन्यू का एड्रेस, गवर्नमेंट ITI बालासिनोर करके कोई एक ITI है, वहाँ पर आप लोग को जाना होगा। तो ये हो गई, मैंने इन्फॉर्मेशन दे दिया है डेट और वेन्यू एड्रेस की वगैरह की। फिर भी अगर आप लोग की कोई और क्वेरीज है तो मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट जॉब की इन्फॉर्मेशन इसके साथ, तब तक के लिए गुड बाय।